हेलो एंड वेलकम एडियाशुन्स सो बच्चों कोडिक एक्वेशन के बहुत ही अच्छा से शौटकर ट्रिक जिसमें आपको कोडिक फॉर्मला नहीं उज़ करना है सिर्फ फॉर अप्शन्स इसको देखना है और आपका आंसर आने वाला है येस आज की वीडियो में हम लोग येस्टरी करने वाले है तो दाइसर आज़ ऑप इस के लिए इनकेस आपको भी शॉर्टक ट्रिक मालूं करना है ठीक है जिससे आपको वादिक वीडिक फॉर्मला नहीं उज़ करना पड़े घ्याए बहुत आराम से इसको इसको एक्टरी करने माले है suppose a general equation is given like ax square plus bx plus c equal to 0 so बच्चो इस quadratic equation के 2 roots होने वाले right, कोई भी अपने पास quadratic equation उसका 2 answers आता है ठीक है, 2 roots होता है so suppose इसका में 2 roots जो है 1 alpha and second is beta right, ठीक है now in case मैं 2 roots को add करने वाला हूँ so a अपने पास आएगा this minus, बच्चो जो x के साथ अपने पास, okay, here it is b so it is minus b upon a ठीक, और in case मैं दोनों को product mind करूँ, so ये अपने पास आएगा c upon a right, बच्चो ये जो आपको first question था, in case मैं दोनों roots को plus करने वाला हूँ, ठीक है, मेरे पास जो answer यहां से आने वाला है, alpha plus beta है, इसका अपने पास answer minus बच्चो ये b, जो x के साथ अपने पास, so it is 6 and upon a right, a, so it is 1, right, so ऐसा कौन सा आपको पास option है, जिसको add करने से minus 6 answer आने वाला है right, 6 plus 5 ये नहीं, ये भी नहीं, इसको भी नहीं yes, the answer is this जो quadratic equation, x equal to this minus b, plus minus root d, upon 2a ये तो बिल्कुल भी नहीं यूज़ करेंगे हैं, लोग in case options दिया है, ठीक है, इधर जोखो in case, इधर मैं अपना answer find करू so it is alpha plus beta o equal to आने वाला है minus, जो यहां पास b अपने पास दिया, x के साथ में here it is minus 3 so it is minus 3 upon, again it is 1, so a equal to आएगा 3, कौन्सेप्ने पास ऐसे options, जिसको plus करने से 3 आएगा a नहीं ये वाला yes, minus 2 plus 5, yes so this is the answer, right clear हो गया, कुछ questions में बहुत यच्छे से देने वाला हूं आप वीडियो को रोगना, खुछ से ट्राए करना और फिच्छे करना, आपको करेक्ट आंसर आया ये ये लिए right okay, so students, try this question 3 x square minus x minus 2 equal to 0 okay, video रोगो खुछ से ट्राए करना, and then you check your answer okay, okay, now check sum of roots alpha plus beta equal to this minus, and b value here it is minus 1 upon 3, so it is 1 by 3 and a product of roots alpha and 2 beta equal to it is c upon a, right so c value here it is minus 2 upon a value is 3 okay, दोनों में से जो condition आपको अच्छा लग रहा है उसको आप यूश करो, but अच्छा रहेगा, आप दोनों ही check करोगे so that आपको ये confirm हो जाए कि मेरा answer correct है, okay so इसमें से अगर मैं check करूं product को अगर, so it is अपने पास minus 2 by 3 आना चाहिए इसको चेक किया मैंने, multiply किया yes, ये नि होने वाला है here it is 8 by 27, ये भी नहीं ये इसको भी नहीं, yes, इसको multiply करो minus 2 upon 3, ठीक है ये आ रहा है, बच्छा इनकेस आपको ये confirm करना है कि correct ही नहीं, आप इनको add करो, 1 plus minus 2 by 3 so here it is 1 minus 2 by 3 okay, LCM लेने से, it is 3 minus 2 upon 3, so it is 1 by 3, yes, बिरुकर confirm हो गया, right confirm हो गया कि ये ही अपना answer इस वेज़े से ऐसा है, confirm करना because में भी हो सकता है, ऐसा कोई आपके पास और answer है, जिसको product करने से same या रहा हो, ठीक है तो आप एक बच्छ करना भी उसको भी देखना, और एक पार product, दोनों को ही object करना, right ठीक है, so next question, आप उसको try कर कर ले, yes, so next, fifth question right, it is 4 root 3 x square plus 5 x minus 2 root 3 equal to 0 so options देखने हैं भी तो बड़े खतारना but अपने को डर्वना नहीं है जो भी अभी तक 4 questions में किया फिर से आप उसको यूस करो, ठीक है वीडियो को रोख लो पिले, कुछ से try कर लो जो भी अभी तक 4 questions में किया और फिर चेकरते answer ठीक है, so sum of roots this alpha plus beta equal to this minus and here it is 5 upon a value 4 root 3 multiply करने से इसको it is this, c upon a right, but c अपना भी यहाँ पर with minus d here, so it is minus 2 root 3 upon a, it is 4 root 3 right, so this root 3 and root 3 cancel, this 2 1 times और यह 2, so it is minus 1 by 2 बच्चो अच्छा चा जा जा रहा है यह जादा इसी है, अब protect करका देखो कौन से अच्छा दो number इधर आपको दिया, जिसको मैं multiply करने से minus 1 by 2 आएगा, यह तो नहीं है, इसको अटाया इसको multiply करने से it is 20 root 3, ना, बिल्कुल नहीं इसमें भी नहीं अपनाने वाला है, इधर this, multiply करने से बच्चो root 3 root 3 और root 3 तो cancel होगा, जो options कर दिया अपने को और 2 यह और यह, yes so it is minus 1 by 2, so match वर आईए so this is the final answer right, quantity question का कैसा भी question आई, कितना भी खताना है अपने को डला नहीं है, आप यह जो भी मैंने आपको गला, sum of roots and product of roots, exam में थोड़ा सा, आप दोनों को चक्ता ना तो बच्चों अच्छा रहेगा, बिल्कुल भी risk कने लिए ना अपने को, एक भी marks cut नहीं होना चाहिए, और यह सब shortcut tricks आप अलग से, किछी separate notebook में लिखके बेट हो, final time में just page बलटना है आपको, right ठीके, so next video में कुछ अच्छे से और, कुछ shortcut tricks रहेंगे आपके लिए बहुत useful होने वाला है बहुत ही जादा आपका time बचाएगा, right